हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? लो आ गई होली और होली की रेसिपी gujiya जो घर घर बनती है। gujiya के बगैर तो होली नहीं होना है, यही मिठाई खास होती है gujiya. चलिए आइए बनाते हैं बढ़िया सी क्रिस्पी सी gujiya. एक की जगह कई खाएंगे gujiya और रिश्तेदार जो आपके घर आएंगे वो भी खाएंगे और तारीफ़ भी करेंगे। तो चलिए आइए बनाते हैं gujiya. ढाई सौ ग्राम मैदा लिए हैं और ये घी जो है देसी लिया है। इसको अच्छे से मैश करेंगे। अगर ढाई सौ ग्राम मैदा है तो साठ ग्राम घी होना चाहिए और अच्छे से इसको मिलाएंगे, क्योंकि अच्छे से नहीं मिलेगा तो ये gujiya खस्ता जैसे नहीं बनेगी। खस्ता जैसे बनानी है तो इसको अच्छे से मैश करेंगे, हथेलियों में लगा के हर तरह से इसको अच्छे से मैश करेंगे। ये देखिए पूरा जो है घी मिल जाना चाहिए आटे में और ये मुट्ठी ऐसे बननी चाहिए। ये देखिए अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे, एकदम से नहीं डालेंगे। और इसका आटे का डो जो है टाइट ही होना चाहिए, ज़्यादा मुलायम भी नहीं ना ज़्यादा टाइट। और इसको ढक देंगे पंद्रह बीस मिनट के लिए। तब तक इधर तैयारी करेंगे। कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी डाले हैं, ड्राई फ्रूट इसमें बादाम, काजू और ये पिस्ता डाल के रोस्ट कर लेंगे एक साथ। ये देखिए हल्का इसकी गैस की फ्लेम धीमी होनी चाहिए, नहीं तो जल जाएंगे। और बहुत ही धीरे धीरे इसको रोस्ट करेंगे। जब सुनहरे हो जाएं गोल्डन ब्राउन, इनको फिर निकाल लेंगे। ये देखिए हो गए हैं, रोस्ट हो गए। अब उसी कढ़ाई में ये नारियल बुरादा डालेंगे जो मार्केट से लाए थे, और इसको भी धीमी आंच पे ही भूनेंगे धीरे धीरे एक से दो मिनट के लिए। देखिए भुन गया। और गैस बिल्कुल ही लो होनी चाहिए, ना जल जाएगा, बहुत ख़राब लगता है फिर। और ये जो रोस्ट किए हुए बादाम, काजू, पिस्ता है, इनको हम पीढ़ा और बेलन से ही बेल कर दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए शॉर्टकट तरीका है ये। ये देखिए दरदरा पीस चुका है। और ये जो कढ़ाई गरम करके ये घर ही में हमने खोया बनाया था, दूध रखा हुआ था, ये ढाई सौ ग्राम के करीब है खोया, इसको भी भून लेंगे। घर ही में खोया बना लें, टाइम हो तो ज़्यादा सही रहता है। बाहर का इस समय काफ़ी मिलावट हो जाती है मार्केट में, या फिर थोड़ा मार्केट थोड़ा घर में बना लें, ऐसे भी मैश करके थोड़ा सही रहता है। और ये दो से चार चम्मच हमने ये रवा सूजी भून लिए थे देसी घी में, ये भी ऐड कर देंगे। इसको भी मिला लेंगे अच्छे से।
फ्लेम गैस की धीमी ही है। ये देखिए, ये मिल गया अच्छे से। और ये जो है काजू बादाम पिस्ता जो दरदरा पीसे थे वो भी डाल देंगे। ये भी मिला लेंगे अच्छे से। रवा डालने से थोड़ा फटती नहीं है gujiya, ये थोड़ा सा ही रहता है। ये नारियल बुरादा भी डालेंगे। आप चाहे तो नारियल बुरादा घर में बना लें, जो गोला आता है उसको छोटे टुकड़ों में काट के मिक्सी में पीस के बहुत अच्छा बनता है और खाने में भी अच्छा लगता है। मेरे पास रखा था तो हमने बना लिया। ये सब मिक्स हो गया और इसमें चीनी नहीं दिखा पाए, चीनी भी ऐड किए थे। इसके बाद जो है ये आटा सेट हो गया। इसको अच्छे से फिर थोड़ा सा गूँथ के इसको सेट किए हैं और इसमें लोइयाँ बना लेंगे सारी। और फिर हथेलियों से गोल गोल घुमा के दबा के अच्छे से बेलेंगे। ये देखिए, ऐसे सारी लोइयाँ बेलेंगे। और इसके बाद इसको चिपकाने के लिए gujiya को पानी लगाना पड़ता है, लेकिन हम यहाँ थोड़ा सा आटा मैदा ले लेंगे और इसको घोल के उसी में चारों तरफ लगाएंगे, इससे gujiya फटेंगी नहीं बिल्कुल। ये देखिए, ये gujiya मोल्ड पे रख के ये दो चम्मच डालेंगे स्टफिंग। ये देखिए, हल्की हाथों से दबा के और फिर चारों तरफ इसमें पानी लगाएंगे, जो आटे वाला पानी बनाया था। ये देखिए, अब इसको दबा के अच्छे से और एक्स्ट्रा आटा निकाल लेंगे और इसको दबाते ही रहेंगे दूसरे हाथ से ताकि खुले ना। ये देखिए, निकल आया gujiya बढ़िया से बन के। ऐसे ही सारी gujiya बनाएंगे। ये थोड़ा सा हाथों से दबा ज़रूर देंगे, क्योंकि ज़रा सा भी एक भी वो चला गया किनारे तो gujiya पूरी तरह बंद नहीं होती है। ये देखिए, ये एक्स्ट्रा आटा निकालेंगे। ये ऐसे सारी gujiya बना लिए हैं। ये देखिए, ये उतने आटे में इतनी gujiya बन गई हैं और थोड़ा सा बचा है तो उसका कुछ भी बना लेंगे। एक्स्ट्रा आटा टाइट हो जाता है बनाते बनाते धीरे धीरे। ये कढ़ाई में तेल गर्म करके अच्छे से, और जब gujiya डाल रहे हैं तो इसकी मीडियम आंच रहेगी। ये gujiya डाल के ये तलेंगे, ये धीरे धीरे पलटेंगे आराम से। अब पूड़ी तो चाहे जैसे तल वल के निकाल लो, लेकिन gujiya को थोड़ा सा ऐसी चीज़ें थोड़ा आराम से ही तली जाती हैं। ये गोल्डन ब्राउन तल गई हैं gujiya. कुछ लोग हल्का तलते हैं, जिसको जैसे पसंद है, हम लोगों को ऐसे ही पसंद है थोड़ा डार्क। ये देखिए, ये तल गई हैं और बढ़िया से बने, बना के खाइए होली में। और जो लोग पहली बार आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बाकी लोग कमेंट लाइक शेयर ज़रूर करें प्लीज़। इसको तोड़ के भी दिखाते हैं। ये देखिए इसका स्टफिंग कितना बढ़िया आया है। ये देखिए, इस होली पे बढ़िया gujiya बनाइए ऐसे ही। ओके, thank you. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।